इंदोर देवास में हो रही बारिश के चलते शहर में राम घाट पर शिप्रा में जलस्तर फिर से बढ़ गया है लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश के कारण शिप्रा नदी का जलस्तर रविवार को एक बार फिर बढ़ गया राम घाट पर पानी नदी के किनारे छोड़ सड़क पर आ गया घाट के आसपर शेत्रों में घुटने घुटने पानी भर गया इससे नदी पर इसनान करने आने वाले लोगों को खासी परिशानियों का सामना करना पड़ा पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है इससे नदी का जलस्तर बढ़ता जा रहा है आज शिपराजी वापिस उपान पर है और 24 दिन हो गये हैं शिपराजी का लगातार पानी बेह रहा है और विशेश करके सावन भादा हुजाने के बाद जिस तरीके से एक बार बाढ़ आए थी स्टाइटिंग में उसके बाद से दो बार बाढ़ आ चुकी छोटी-छोटी और आज तीसरी बाढ़ वापिस आने की तहियारी है जिस स्काली पर सहरे है और अभी घुटने घुटने पानी एरा महीं पर अबी स्रक्षा पूर्ठ पुरुझ अपनी जगा लगे पुलीय करभी भूंगात तेराक दल अपनी सुवीदा आके हिसाब से सब लोग को सुवीदा दे रहे हैं इसी को लेकर हम लोग सब यहाँ पर लगें